अच्छा, पंकज पटेल आए हैं, वो जुड़ना चाहते हैं। हाँ जी, पंकज जी बताएँ किस टॉपिक पर डिबेट करना चाहते हैं?
सर आप ये बताइए योगा का पर्पस से आप क्या समझते हैं? मतलब योगा का पर्पस क्या है आपके हिसाब से?
अच्छा जी, पंकज पटेल, मैं आप थोड़ा-सा अपना एक परिचय दीजिए हल्का-फुल्का, ताकि आपका मत को समझ सकें, फिर हम लोग इस पर चर्चा करेंगे। जी।
मेरा नाम पंकज पटेल है, रियल में भी मैं छत्तीसगढ़।
आपको प्लेस बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपना मत बताने की ज़रूरत है कि आप किस मत के हैं, क्या आपका विचारधारा है, आस्तिकता, नास्तिकता, ईश्वर, धर्म, पुराण, वेद, इन पे क्या आपकी राय है?
मैं मैं आस्तिक मैं आस्तिक हूँ।
अच्छा, आप आस्तिक हैं, आपको वेद, पुराण और गीता इन सब पे विश्वास है।
सनातन। हाँ।
तो आप जो है ये योग का क्या मतलब समझते हैं? आपके वेद, पुराण, गीता इनमें क्या योग का क्या मतलब दिया गया है?
हाँ सर, अभी मैं पहले अभी जो स्ट्रीम कर रहे थे उसको मैंने देखा। सर पहली बात ये बताइए, आप मेरे को बात करते बात करने के बीच में म्यूट थोड़ी करेंगे।
हुँ, हुँ। जब तक आप टॉपिक नहीं बदलेंगे, जब तक आप अनर्गल बात नहीं करेंगे, मुझ पर कोई गलत आक्षेप का प्रहार नहीं करेंगे, तब तक आपको पूरी स्वतंत्रता रहेगी, जैसे अभी आपको स्वतंत्रता है बात करने की। जी, बोलें।
ठीक, कंटिन्यू करता हूँ अपने बात को। अभी पिछले स्ट्रीम में आप ये बात कर रहे थे कि जैसे किसी को सांप काट लेता है तो योगा करने से ये होता है, ये होता है, वो सब झूठ है। तो मैं उस चीज़ को मैं खंडन करता हूँ, मतलब खंडन क्या, मैं इसको अलग परिप्रेक्ष्य में देख रहा हूँ। योगा करने का पर्पस मेरे हिसाब से ये है कि आपकी जो हेल्थ है वो ठीक रहे, मतलब बीमार होने के चांसेस कम हो। या फिर मान लो किसी जवान को, आर्मी जवान या पुलिस सिपाही को कभी गोली लग जाती है, तो उससे थोड़ा रिकवर करने के लिए भी उसको थेरेपी दिया जाता है। थेरेपी में उसको कुछ एक्सरसाइज कराया जाता है। उसको भी एक योगा का पार्ट के हिसाब से ले सकते हैं आप। तो मेरा मेन मेरे हिसाब से योग का पर्पस यही है। और आप उसको किस रूप में देखते हैं, आप ये बताइए।
देखें, पहली बात तो एक चीज़ आप ये समझिए कि जो पिछला स्ट्रीम था वहाँ पे अ, हमने उस पर चर्चा की उसके इतिहास पर, कि आपके जो तमाम ग्रंथ हैं वो योगा को तो गाली दे रहे हैं, योगा को वो तरह-तरह के अपशब्द उसके बारे में बोल रहे हैं, कोई छली बता रहा है, कोई कपटी बता रहा है, कोई बेईमान और पता नहीं तरह-तरह की चीज़ें बताई जा रही है। तो मैं ये कह रहा था कि आप जिस चीज़ को समझ रहे हैं कि ये आपका अपना है, वहाँ पे तो इसको गाली दी गई है, माना ही नहीं गया है वहाँ पे। ये देखें, ये ये मनुस्मृति जो है आपकी क्या कह रही है, चैप्टर 8 165 श्लोक में आए जो योग शब्द है, इसका आपके जो डिफरेंट डिफरेंट जो भाष्यकार लोग हैं, ये देखें ना, आप खुद पढ़ लीजिए ना ये क्या कह रहे हैं। ये देखिए मेधातिथि भाष्य कर रहे हैं, ये पढ़े ना आप क्या कह रहे हैं।
हाँ, जी सर। सर ठीक है, इस, इसको भी बोलूंगा, इसके बारे में भी बोलूंगा।
इसी को बोल लीजिए ना, पहले इसी को बोल लीजिए, फिर उस आपका भी वो देख लेते हैं ना।
भगवत गीता चैप्टर
आप भागवत, कौन सा भागवत की बात कर रहे हैं?
सर अभी जो बोलने वाला हूँ उसके बाद में इसके बारे में बोलूंगा ना, थोड़ा सा एक बार सुन लीजिए।
हाँ, मैं पूछ रहा हूँ कौन से भागवत, कौन सा भागवत?
भगवत भागवत गीता चैप्टर टू में श्री कृष्ण ने अर्जुन को बोला है एक जगह पे कि योग करोगे तो ये तुम्हारा जो स्किल्स है उसको इम्प्रूव करेगा।
हुँ।
उसको बोला बकायदा, आप चेक कर सकते हैं।
अच्छा जी। हाँ, ये लिख तो रहा है यहाँ पे गीता चैप्टर 248 में यहाँ पे लिखा है, सफलता असफलता को समान समझना योग कहलाता है। तो ये तो बोल रहे हैं योग कहलाता है, आप किसी चीज़ को सफलता या असफलता को समान समझ रहे हैं, वो योग कहलाता है। ये ये नहीं कह रहे हैं कि आप योग कीजिएगा तो आप सफल हो जाएँगे या असफल हो जाएँगे, ऐसी यहाँ पे बात नहीं चल रही है।
रुकिए, यहाँ पे क्या बोल रहा है?
पढ़िए ना, आप खुद पढ़ लीजिए ये क्या यहाँ पे कह रहे हैं ना।
मैं दिखाई नहीं दे रहा ना, छोटा दिख रहा है थोड़ा।
अरे तो आप इसको बड़ा साइज़ करके आप देख सकते हैं, इसमें लिखा है सफलता असफलता को समान समझना, यानी कि आप असफल हो गए हैं या सफल हो गए हैं, तो भी आप एक जैसे रूप बना हुआ है आपका, वो योग कहलाता है। ये नहीं कह रहे हैं कि आप कोई शरीर हाथ-पाँव डुलाइएगा, हिलाइएगा तो उससे आपको असफलता या सफलता मिलेगी, ऐसी कोई बात ही नहीं चल रही है यहाँ पे। इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से आप समझिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। दूसरा जो है आपका ये लिख रहा है कि गीता चैप्टर 2 का 50 श्लोक क्या कहता है, कुशलता पूर्वक काम करना योग है।
सर कभी-कभी ऐसी बातें तो
आप अपना काम कोई कुशलता से कर रहे हैं तो उसको योग कहते हैं, ये नहीं कह रहे हैं कि आप जो है जैसे बाबा रामदेव अ, टाँग उठा के, हाथ उठा के, आँख मार के जो करते हैं वो योग है, वो उसकी बात नहीं चल रही है यहाँ पे। आपने अभी जो कहा है ना कि इससे स्वस्थ सही रहता है, एक्सरसाइज़ करते हैं, उसका ये गीता में मतलब ही नहीं है। ये योग जो शब्द है यहाँ पे मीनिंग ही बिल्कुल अलग है। आज वाला जो आप योग समझ रहे हैं वो है ही नहीं, गीता में कतई नहीं है उसका। आसन की बात नहीं हुई है यहाँ पे कि आपको एक्सरसाइज़ करना है, व्यायाम करना है। आप देख लीजिए, आप बता दीजिए आप इसमें कहीं गलत लिखा हो।
ये राम और सीता माता वाला टॉपिक को एक्सपोज करूँ आपका?
अच्छा राम और सीता वाले का?
इसलिए इसलिए बिलीव नहीं करता।
हाँ, कीजिए, कीजिए। बताइए, वो भी आज आपका खोल देते हैं, वो भी आपका आज पर्दाफ़ाश कर देते हैं। आप टॉपिक बदल रहे हैं।
आपने बोला था उसमें, आपने टॉपिक नहीं बदल रहा हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ कि आपका ये बिलीव नहीं करता, इसलिए बोल रहा हूँ उसके बारे में।
हुँ। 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 हाँ, बोलिए ना क्या बोल रहे हैं, बोलिए।
बोलने देंगे तो बोलने देंगे तो।
बिल्कुल, मैं मना थोड़े कर रहा हूँ आपको, बोलिए ना आप।
आपने बोला था माता सीता को 6 साल की उम्र में श्री राम के साथ सोने के लिए भेज दिया गया था। आपने उसमें एक रेफरेंस दिखाया था कि
अच्छा जी। कहाँ पे बोला था कहाँ पे बोला था मैंने ये बात?
Science Journey में आपका ही चैनल है वो, उसमें एक वीडियो बनाया है।
हाँ। अच्छा जी।
उसी के अंदर में हाँ।
अच्छा जी, 1 मिनट 1 मिनट रुक जाइए, अभी खोलते हैं ना वो चैनल भी खोल लेते हैं, पब्लिक को दिखना भी चाहिए ना। अच्छा जी, जी।
उसमें आपने बोला है 6 साल की उम्र में मतलब सोने के लिए भेज दिया।
आप अ, 1 मिनट रेफरेंस निकाल र- निकाल लेते हैं।
अब इसको मैं ना शेयर भी करता हूँ ताकि सब लोग सुनेंगे इसको, और फिर हम लोग इसकी फैक्ट चेकिंग करेंगे ना, तब मजा आएगा, और नहीं तो बात अधूरी रह जाएगी।
वाल्मीकि ramayan के अरण्य कांड सर्ग 47 का श्लोक 4 देखें। उसमें सीता रावण से कह रही है कि विवाह के बाद 12 वर्षों तक इक्ष्वाकु वंशी महाराज दशरथ महल में रहकर मैंने अपने पति के साथ सभी मनोवांछित भोग भोगे हैं। मैं वहां सदा मनोवांछित।
सर सर यहाँ पे एक बार पॉज़ कीजिए, एक बार पॉज़ कीजिए यहाँ पे।
तो इस श्लोक को देखकर आपको साफ-साफ पता चल पा रहा होगा कि सीता खुद ही ये बात कह रही हैं कि वह शादी।
हाँ, कर दिया पॉज। अब बताइए क्या इसमें?
उस श्लोक में कहीं भी दशरथ का राजमहल का वर्णन नहीं है, नहीं दशरथ नाम का। और जो 12 साल वाला वर्णन है ना
एक मिनट, एक मिनट जरा ये पढ़िए जरा क्या लिखा हुआ है यहाँ पे।
श्लोक नंबर हाँ, अरे यार!
फोर नंबर श्लोक है, फोर नंबर।
हिंदी अनुवाद नहीं चाहिए हिंदी अनुवाद नहीं चाहिए, श्लोक श्लोक।
हाँ बोलिए। अरे भैया हिंदी अनुवाद का ही फोर श्लोक है ये, बोलिए ना आप।
अ, श्लोक में वो दशरथ नाम का वर्णन ही नहीं है सर और नहीं क्या 12 साल
अरे भाई साहब एक चीज आप समझिए पहले, यहाँ पे जो इसका अनुवाद जो है ना, ये ये गीता प्रेस की किताब से दिखाया जा रहा है।
हुँ।
जब भी श्लोक का अर्थ निकाला जाता है तो उसी हिसाब से निकाला जाता है जो वहां पे परिप्रेक्ष्य होता है। अब श्लोक में ना सारे शब्द आप कहेंगे कि ये शब्द नहीं है वो नहीं है, तो वो जितने भी भाष्यकार हैं वो क्या मान रहे हैं वो मायने रखता है, आपके कहने से कुछ नहीं फर्क पड़ता है। जितने भाष्यकार लोग वहां पे किस चीज की बात कर रहे हैं वो वहां पे दिखाते हैं। अब बताइए ना आप यहाँ पे क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, आप मेरे को यही पढ़ने के लिए बोल रहे हैं ना कि विवाह के बाद हाँ, यही वाला पढ़ने के लिए बोल रहे हैं ना?
हाँ। हाँ हाँ पढ़िए ना, पढ़िए इसको, बोलिए।
सर ये तो जो नया है ट्रांसलेट करने के बाद वाला का है, जो पिछले वाले जो ओरिजिनल है ना, उसमें ऐसा नहीं है। जो 12 साल बोल रहे हो ना आप, वो एक्चुअल में समा मसा का मतलब 12 महीना होता है। शादी के 12 महीना तक मैं राजमहल में रही ऐसा-ऐसा कुछ करके कुछ है।
मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि आपके जो भाष्यकार लोग हैं, जो किताबें घर-घर में बेच रहे हैं ये भाष्य करके, वो लोग गलत है, आप यही कहना चाहते हैं?
ट्रांसलेटर भी गलत होता है सर, 33 कोटि को 33 करोड़ लिख दिया था।
हाँ तो नहीं ट्रा- हाँ तो इसमें कोई बात नहीं है, वो लिखना पड़ेगा ना, जहां पे जो चीज होगा वो लिखना पड़ेगा। आप बदलना चाहेंगे तो ये आप मिलावट कर रहे हैं ना, आपके मिलावट करने से भाष्यकर्ता आप कर रहे हैं ना, आप बोल रहे हैं कि भाष्यकार ही गलत हो गया।
और मैं मिलावट कहाँ कर रहा हूँ सर?
अरे भाई भाष्यकारों के कारण जो है ये किताबें चलती आई हैं। अब जब पोल खुलती है आपकी तो आप कहोगे कि भाष्यकार गलत है। अरे भाई भाष्यकार गलत है तो आप लोग बताएं मुझे, सर्टिफिकेट आप दोगे कि गीता प्रेस को आप लोगों ने गलत साबित कर दिया है, कहीं पे जाकर के कोर्ट कचहरी पे जाके आपने गलत साबित कर दिया है।
बोल कहाँ सर? 1 मिनट सुनेंगे सर।
आप मैं आपसे बात नहीं, आप बिल्कुल गलत नहीं बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे साफ-साफ जो गीता प्रेस गोरखपुर का ये स्क्रीनशॉट है, मेरा अपना भी नहीं है।
थोड़ा सा सुन लीजिए सर, मैं भी गलत नहीं बोल रहा हूँ।
इन्होंने जो यहाँ पे लिखा है हिंदी अनुवाद तो ये गलत है तो आपने कहीं सर्टिफ़िकेट ये लिया है कहीं कोर्ट वगैरह में जाके कि आप जो कहेंगे वो सही है और गीता प्रेस ने जो अनुवाद किया है वो गलत है?
हिंदी अनुवाद गलत है सर, लोग गलत नहीं है।
इसका सर्टिफ़िकेट आप लिए हैं कहीं पे? कहीं पे आपने मेरी बात सुनें पहले, आप जब कह रहे हैं कि गीता प्रेस गोरखपुर में जो अनुवाद किया गया है वो गलत है, तो आपने कहीं से एक सर्टिफ़िकेट जारी करवाया है जिसने प्रमाणित किया हो कि आप जो बोल रहे हैं वो सही है और गीता प्रेस गलत है?
ठीक है, आगे कंटिन्यू करें, चलो। हाँ।
ऐसा कोई सर्टिफ़िकेट है आपके पास?
सर्टिफिकेट नहीं रहता सर, अब जैसे एग्ज़ाम्पल दिया ना आपको, एग्ज़ाम्पल दिया ना।
तो नहीं रहता तो सुनिए मेरी बात, फिर आपकी बात मायने नहीं रखती, क्योंकि चूँकि ये धार्मिक लोगों की ही किताब है। अगर कोई नास्तिक की किताब होती या गीता प्रेस जो है किसी नास्तिक कोई ज़बरदस्ती आलोचना के लिए लिख रहा होता या फिर कोई दूसरे मत का कोई मुस्लिम, ईसाई, सिख कोई दूसरा बना रहा होता तब कहते कि हाँ, दूसरे किसी का है। ये धार्मिक किताब है और भारत के उस की है जो सबसे ज़्यादा पुराने समय से ये लगातार अपनी किताबें बेच रहा है, सस्ते-सस्ते दामों पर, अपना नुकसान करवा के बेचता है ये। तो वो जो बंदे हैं, ये सारे ब्राह्मण लोग जो हैं, इनके भाष्य को आप गलत कह रहे हैं, तो आपको फिर एक सर्टिफ़िकेट जारी करवा के दिखाना पड़ेगा कि हम लोग अब मान लें कि हाँ, सही में ये गलत है, आप सही हैं। अगर आप नहीं सर्टिफ़िकेट दिखाएँगे तो फिर जो किताबें लोग खरीदते हैं, जो किताबें मार्केट में अवेलेबल है, जो फ्रीली पब्लिश हो रही है, उसकी बात सही मानी जाएगी ना? आपकी बात कौन मानेगा फिर? आपको सबूत दिखाना पड़ेगा कि कैसे आप इनको गलत कह रहे हैं और कहाँ पे आपने कोई सर्टिफ़िकेट या किसने इस बात को प्रमाणित किया है कि आप सही हैं और ये गलत है।
ठीक है। ठीक है सर, कंटिन्यू करते हैं इसको, आप इस बात को नहीं मान रहे हैं और चलो हटाइए, ठीक।
आप इसको पढ़िए। हाँ, इसको इसको पढ़िए पहले ये क्या लिखा हुआ है, पढ़ लीजिए, पूरा पढ़िए क्या लिखा हुआ है।
नहीं, इस बात को हटाइए, आप भी नहीं मान रहे हैं और मुझे भी बोलने नहीं दे रहे हैं इस टॉपिक।
नहीं नहीं, अ, पंकज पटेल मेरी बात समझें, मैं आपसे कभी नहीं कह रहा हूँ कि आप मानिए चाहे मत मानिए। मैं सिर्फ़ ये कह रहा हूँ कि आपने एक क्लेम किया कि गीता प्रेस में जो अनुवाद किया गया है वो गलत है, वो ब्राह्मण लोग गलत अनुवाद किए हैं। मैंने आपसे कहा कि मैं आपकी बात मान लूँगा अगर आपने ये प्रमाणिक रूप से कहीं से मुझे एक सर्टिफ़िकेट दिखा दिया कि आप लोग का ट्रांसलेशन सही है और गीता प्रेस का ट्रांसलेशन गलत है। आपके पास ऐसा कोई एक प्रमाणिक चीज़ है वो आप यहाँ पे दिखाएँगे तो आपकी बात सही हम लोग मान लेंगे, गीता प्रेस की किताब फेंक देंगे।
वीडियो बनाया है, उसमें प्रमाण दिया है उन्होंने।
आपके पास अगर सबूत हो तो आप यहाँ पे डिबेट कर सकते हैं। फर्जी उसने कह दिया है, उसने कह दिया, फेसबुक पर उसने लिख दिया, व्हाट्सएप पर उसने कह दिया, वो हम लोग प्रमाण नहीं मानते। मैंने तो आपकी किताब खोल के दिखा दी तो हाँ, स्क्रीनशॉट की बात नहीं है यहाँ पे।
नहीं तो स्क्रीनशॉट लेके आपको दिखा देता मैं।
आप ये समझिए कि ये स्क्रीनशॉट आपको किताब खोल के दिखानी पड़ेगी ना, ये भी दिखाना पड़ेगा कि जो गीता प्रेस मैंने दिखाया है इसको आपको वो भी सर्टिफ़िकेट दिखाना पड़ेगा कि आप जिस किताब का दिखाओगे वो सही है और गीता प्रेस गलत है, इसका भी सर्टिफ़िकेट आप दिखाइए। यहाँ पे मत बिल्कुल क्लियर है, कि गीता प्रेस ये बात कहती है और हम सभी लोग उसकी बात मानते हैं। जब तक आप गीता प्रेस को जाकर गलत नहीं साबित करेंगे तब तक उसकी ही बात मानी जाती रहेगी, क्योंकि घर-घर में गीता प्रेस की ही किताबें मिलती हैं। समझ गए मेरी बात को? आप अपने रूप से नकार सकते हैं क्योंकि अक्सर आप ब्राह्मण, आप तो पटेल हैं, आपने लिखा है पटेल लिखे हैं आप, तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। ब्राह्मण लोगों का ये ट्रांसलेशन है, किसी पटेल का ट्रांसलेशन नहीं है। एक बात जान जाइए, आप डिफेंड करने आए हैं ना, आज तक किसी पटेल ने किसी ramayan का ट्रांसलेशन नहीं किया होगा, जाके पता लगा लीजिएगा। आज तक किसी ब्राह्मण ग्रंथ का, किसी संस्कृत ग्रंथ का एक पटेल ने अनुवाद नहीं किया है। आपको तो अधिकार भी नहीं है। तो इसीलिए आप इस पचड़े में मत पड़िए कि किसका ट्रांसलेशन कौन से ब्राह्मण का सही है, कौन सा गलत है, ये आप नहीं डिसाइड कर सकते। ये ब्राह्मणों को ही डिसाइड करने दीजिए, ये ब्राह्मणों को ही डिसाइड करने दीजिए।
चलो ठीक है सर। हाँ।
ब्राह्मण जो लिख के दिया है उसकी ही बात सही है, उसके हिसाब से आप नहीं डिसाइड कर सकते। अच्छा एक मिनट रुके यहाँ पे। चले अब बताएं मुझे कि गीता प्रेस के हिसाब से वो जो मैंने जो भी बात कहा था कि 6 साल की उम्र में सीता की शादी हुई थी, वो बिल्कुल सही है। आपको इसमें कोई आपत्ति हो गीता प्रेस की किताब के अनुसार तो आप मुझे बता दीजिए।
आपने कहा था सोने के लिए भेज दिया गया था।
हाँ, तो भेज दिया गया था, तो ये देखिए ना इसमें क्या होता है, विवाह के बाद से क्या होता है, ये क्या लिख रही हैं, विवाह के बाद 12 वर्षों तक इक्ष्वाकु वंश, ये क्या लिख रही हैं, महाराज दशरथ के महल में रहकर मैंने अपने पति के साथ सभी मनोचित भोग भोगे हैं। ये तो खुद कह रही हैं कि भाई मैंने सारे मनोचित भोग भोगे हैं। अब विवाह के बाद ही देख लीजिए, लिखा तो है विवाह के बाद 12 वर्ष तक, मतलब जब विवाह हुआ, सुन ली, अब सुन ली,
चलो ठीक है सर, ये सही, ये पॉइंट आपका सही साबित हो गया। चलिए।
सुन लीजिए मेरी बात।
हाँ।
जैसे सीता का इस श्लोक से यह मतलब निकल रहा है कि सीता जी का जैसे ही विवाह हुआ उसके बाद 12 बरस तक, जितनी भी उम्र रही हो उसके बाद से 12 वर्ष तक दशरथ के महल में रहकर अपने पति के साथ सभी मनोचित भोग भोगे हैं। इसका मतलब अगर कोई कह दे कि हाँ वो राम जी के साथ सोई हैं, तो इसमें कोई अ, मुझे तो नहीं लगता कि इसमें कोई गलत बात है। आप बोल दीजिए कि अगर कोई कह रहा है, कोई पत्नी कह रही है कि अपने पति के साथ मैं सारे भोग भोगी हूँ, और उसको कोई कहे कि हाँ वो अपने पति के साथ सोती हैं, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई गलत चीज है। पत्नी ऑफ कोर्स पति के साथ ही सोएगी, किसी और के साथ तो बात हो ही नहीं रही है। अब सुनिए, ये बात हो गया ना। अब आगे देखिए, ये अगला जो 5 नंबर श्लोक है, ये क्या कह रहा है, 13वें वर्ष के प्रारंभ में समर्थशाली महाराज दशरथ ने राजमंत्रियों से मिलकर सलाह की कि श्री रामचंद्र जी का युवराज पद पर अभिषेक करने का। है जी?
उस श्लोक में दशरथ का वर्णन ही नहीं है।
अरे भाई साहब, तो दशरथ, दशरथ का यहाँ वर्णन नहीं है तो क्या लिख रहा है, तत्र त्रयोदशे वर्षे राजा अमंत्रयतः प्रभु अभिषेक चेसु राम समेतो राजमंत्री भी।
राजा था।
तो भैया यहाँ पे वो बाय डिफ़ॉल्ट लिया जाता है ये कि उनके पिता जो हैं राजा दशरथ के, वो बाय डिफ़ॉल्ट आता है इसमें कि राजमंत्रियों से मिलकर सलाह लिए। राम थोड़े सलाह लेंगे यहाँ पे। ये क्या लिखा हुआ है? राजा लिखा हुआ है ना यहाँ पे, राजा मंत्रत्या, राजा ने उनको लिया। तो राजा कौन था उस समय? राम के पिता ही दशरथ थे ना। यहाँ पे जो दशरथ आप सोच रहे हैं, अब राजा राम तो राजा नहीं थे, ना भरत थे, ना कोई दूसरा राजा था, दशरथ ही राजा थे ना। उनके लिए जब राजा लिख दिया यानी बाय डिफॉल्ट महाराज दशरथ की बात हो रही है। पंकज पटेल आप मेरी बात समझे, आप लोग ऐसी जगह पर जाकर ना धर्म के बचाव सीखना चाहते हो या सीखने की कोशिश करते हो, आप लोगों को क्यों लगता है कि मैं कुछ गलत बताऊंगा? मैं कुछ भी गलत नहीं बताता, आपकी जो किताब में लिखी है एज it is बताता हूँ। आप लोग पता नहीं क्यों जबरदस्ती उसको डिफेंड करते हो। अरे इसको एक्सेप्ट करो, वो लिखा है। जब वाल्मीकि ramayan को लिखने में कोई आपत्ति नहीं हो रही है तो आप लोगों को क्यों ऐसा लगता है कि आप उसको बचा लोगे?
सर सर आप तो बोलने भी नहीं देते सर।
आप सुनिए, मैं आगे पूरा दिखा देता हूँ। आपने 6 साल की बात कही ना, आप थोड़ा सा रुक जाइए, मुझे इसको दिखाने दीजिए, अब आगे कंटिन्यू करने दीजिए। ये आपने चूंकि छेड़ दिया है मामला, तो अब मैं इसको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे अगला श्लोक देखिए, ये क्या कह रहे हैं, उस समय मेरे महातेजस्वी पति की अवस्था 25 साल से ऊपर की थी और मेरे जन्म काल से लेकर वन गमन काल तक मेरी अवस्था वर्ण गणना के अनुसार 18 साल की हो गई थी। सुन लिए आपने?
हम्म।
सीता क्या कह रही हैं रावण से कि जब वो 13वां साल, 12 साल वहां अपने पति के यहाँ रह ली, मतलब अपने दशरथ ससुर के यहाँ पति के साथ, तो उसके बाद से उनके पति की अवस्था 25 साल से ऊपर हो गई थी और मेरे जन्म काल से लेकर वन गमन तक, मतलब जन्म से लेकर और जब तक ये वन में आई, जंगल मतलब जंगल में आई, तब तक उनकी अवस्था वर्ण गणना के अनुसार 18 साल हो गई। यहाँ तो साफ साफ लिखा है, ये देख लीजिए संस्कृत में अष्टादश ही वर्षाणी मम जन्मनि गण्यते, यहाँ भी लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा है। तो 18 साल की उम्र में वो जंगल में आई, तो अब 12 साल उसमें से घटा लीजिए, 18 में से 12, 12 साल तो अपने पति के यहाँ रही, तो पति के यहाँ रही तो 18 में से 12 निकाल दीजिएगा तो 6 साल ही तो हुआ ना। और पति की आयु कितना हुआ, 25 है ना, तो इनमें से भी 12 साल निकाल दीजिए 25 में से, तो उनमें से 12 आप निकाल दीजिएगा। अब 25 से ज्यादा, अब 26 है कि क्या है वो नहीं जानता, लेकिन 25 ही ले लीजिए, 25 में से 12 निकाल दीजिए तो 13 साल हुआ। तो भाई ये वाल्मीकि ramayan में साफ-साफ ये बात लिखी हुई है दोस्त। ये आप क्यों, आपको ऐसा लगता है कि हम लोग जो है अपने मन से, हम लोग आप धर्म द्वेषी थोड़े हैं कि आपके धर्म को लेकर हम लोग कुछ गलत टीका टिप्पणी कर देंगे या जबरदस्ती जो है कोई श्लोक बना के गलत लिख देंगे, ऐसा नहीं लिखते हम।
ठीक है सर, ठीक है। अब एक बात अब एक बार मुझे भी बोलने दीजिए और बीच में मत टोकिए प्लीज़।
जो हाँ, नहीं, नहीं टोकेंगे, बोलिए आप, बोलिए।
प्लीज़।
इसमें आपको कोई आपत्ति हो तो बताइए पहले, जो मैंने दिखाया आपको।
ठीक है ना, वो उसको अभी पिछले टॉपिक में मतलब पिछले पॉइंट में आपने बोला 13 साल की उम्र में उनका युवराज बनाया, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है, अपने बच्चा है राजमहल का, 13 साल की उम्र में युवराज बना दिए तो बना दिए। अब आप लॉजिकली
नहीं, नहीं, आप समझे नहीं, अभी भी आप नहीं समझे। 12 साल तक वो अपने पति के साथ रह गई थी, तो 13वें साल मतलब कि 12 के बाद से 13वें यानी 25वें जो साल चल रहा है ना, 25वें या 26वें साल की बात हो रही है, राम की।
अरे सर, बोलने तो दीजिए सर।
हाँ, मैं बोल रहा हूँ ना आपको मैंने करेक्ट किया है बस, आप बोलिए ना, आप बोलिए।
पिछला पिछला पॉइंट जो आप जो 13 साल युवराज वाला है ना, उसमें मतलब पति के साथ रह गई थी वाला कोई किस्सा ही नहीं लिखा था उसमें। अब बताता हूँ, थोड़ा लॉजिकली सोचिए, 6 साल की बच्ची के
अच्छा एक चीज़ बताइए एक चीज़ बताइए मुझे आप यहाँ पे, ये यहाँ यहाँ पे आप क्लियर है ना कि 18 साल की हो गई थी जब जंगल आई थी तो?
हुँ। सर उसको छोड़िए, मैं क्लियर नहीं हूँ इस मैटर में, इसको नहीं जानता मैं।
इतनी पढ़िए ना अष्टादश ही वर्षाणी मम जन्मनि गण्यते, इसका मतलब थोड़ा बताइए ना मुझे, इस संस्कृत का
मेरा बात तो सुन लीजिए सर थोड़ा-सा।
मैं सुन रहा हूँ, मैं तो मना नहीं कर रहा हूँ। मैं सिर्फ़ आपसे आप सिर्फ़ इतना बता दीजिए अष्टादश ही वर्षाणी मम जन्मनि गण्यते इसका क्या मतलब होता है?
लॉजिकली सोचिए।
और गीता प्रेस ने यहाँ पे इसका अनुवाद किया है, जन्म काल से लेकर वन गमन काल तक मेरी अवस्था वर्ण गणना के अनुसार 18 साल हो गई थी। और उन्होंने पिछले श्लोक में भी अनुवाद किया था कि उ-, वो देखें गीता प्रेस 100 साल से चल रहा है, 100 साल हो गए, उस 1923 में खुला था, 100 साल से इस किताब पर आज तक किसी ने आपत्ति नहीं की। आप लोग यूट्यूब के माध्यम से ये सोचते हैं कि यूट्यूब पर कुछ बोल देंगे या यहाँ पे आके बोल देंगे तो उससे गलत थोड़े होगा। 100 साल से जो किताब चल रहा है, 99 साल से, आज तक किसी विद्वान की, किसी ब्राह्मण विद्वान की हिम्मत नहीं पड़ी कि जाकर उनके खिलाफ कुछ बोल सके या एक शब्द कह सके कि गीता प्रेस आपने ये क्यों छापा है, आपने गलत छाप दिया है। तो वहां पे आप लोग गीता प्रेस को सुन ली, सुन लीजिए, आपकी बात सुनूंगा मैं।
सर मुझे अपना पॉइंट तो कंप्लीट
गीता प्रेस को आज तक आप लोग चैलेंज नहीं कर सके। आप सोचते हैं कि केवल कह देंगे साइंस जर्नी गलत है तो गलत थोड़े हो जाएगा, ऐसे नहीं होता। आप बोलिए अपनी बात, क्या बोलना चाहते हैं, बोलिए।
सर एक बार मुझे अपना पॉइंट कंप्लीट कर लेने दीजिएगा सर, मेरा पॉइंट उसको मैं रखने दीजिए।
बोल लीजिए, बोल लीजिए, हाँ बोलिए, हाँ बोलिए।
अ, ramayan में एक लिखा गया है मतलब कुछ श्लोक से मतलब ऐसा लिखा गया है कि सीता माता को पाने के लिए अ, जनक के जो राजमहल था, वहाँ कई राजाओं ने हमला किया, सीता माता के लिए। अब थोड़ा लॉजिकली सोचिए कि 6 साल की बच्ची के लिए कौन इतना मतलब मूर्ख राजा होगा जो राजमहल पर किसी के हमला करेगा?
श्लोक नंबर बता दीजिए, मैं थोड़ा सा वो कर देता हूँ, दिखा देता हूँ।
वही तो अच्छा वही तो प्रूफ़ देने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन आप दूसरे चैनल का नाम ही नहीं लेना है बोल रहे हो आप।
सुनिए मेरी बात, एक्स वाई जेड कोई भी चैनल क्या छाप रहा है, जिसको ए बी सी डी नहीं पता हो, जिसकी क्वालिटी नहीं हो, तो हम क्या उससे लेंगे?
आप यहाँ पे आए हैं, आपकी बात मैंने सुनी, जिसको भी आपको लगता है कि जो बंदा ज्ञानी हो, कोई ब्राह्मण विद्वान हो, उसको पकड़ के लाइए, वो यहाँ पे अपना दिखाएगा, सबूत दिखाएगा, वो कहेगा मैं मान लूँगा, सही निकलेगा, सब हमारी भी पब्लिक देख लेगी। इसमें कौन-सी बड़ी बात है? मैं यहाँ पे आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मौका देता हूँ कि जो हमसे विपरीत विचारधारा रखते हैं या हमसे उलट विचारधारा रखते हैं, वो लोग आके अपनी बातें शेयर करें। मैं उनको ज़्यादा प्रेफ़रेंस देता हूँ। मैंने अपनी अपील भी की लोगों से कि प्लीज़ आप लोग मत आइए, जो डिबेट करना चाहते हैं उनको आने दीजिए। और आप लोग पता नहीं क्या दूसरी जगह ऐसी अफ़वाह फैलाते हो कि मैं ही किसी को आने नहीं देता हूँ। बोलिए, आप क्या कहना चाहते हैं?
ठीक है, 2 पॉइंट और इसको रखूँ।
हाँ, बोकी बोलिए।
1 मिनट, जब श्री राम वनवास के लिए निकल रहे थे, उस टाइम कौशल्या माता ने बोला था उनको कि आपका जो अ, उपनयन संस्कार जो है, उसको हुए 17 साल हो गए हैं। तो उस हिसाब से उनका साल मतलब कितना हो गया? 28 साल। और एक और पॉइंट ये है कि जब राजा जनक ने श्री राम को पहले बार देखा, तो उस टाइम उनका ऐज मतलब वो यंग थे। और जब जो ऋषि हैं, तारकासुर का वध करने के लिए जब राम जी को लेने के लिए आए, उस टाइम उनकी ऐज 15 था। 15 साल की उम्र में तारकासुर का वध करने के लिए राम को लेने आए और जब श्री राम पहली बार जनक ने देखा था, उस टाइम उनका ऐज क्या था? मतलब यंग थे वो। तो उस हिसाब से 24 साल तक को मतलब जो बाल बालपन है, उसके अंडर में रखा गया है। और जैसे जैसे ही 24 से पार होते हैं, 25 से 25 स्टार्ट होता है, उसको हमारे शास्त्रों में यंग एज का दर्जा दिया गया है। और सीता माता को भी बाकायदा तरुणी बोला गया है। जब वो किसी से मतलब डिस्कशन कर रही थी ना, तो उन्होंने वो वो बता रही थी कि मेरे पिताजी मेरे शादी को लेकर चिंतित हैं। तो वहाँ पे कुछ ऐसा कुछ रेफरेंस आया है कि मतलब उनको तौड़ी बोला गया है। तौड़ी का मतलब यंग होता है सर। और आप थोड़ा लॉजिकली सोचोगे ना, तो 6 साल की बच्ची के लिए कोई भी राजा किसी भी राज्य पर हमला नहीं करेगा। वही चीज़ें आपको बता रहा हूँ मैं।
अच्छा, अब रेफ़रेंस आपने जितनी भी बातें कही है ना, सबका आप रेफ़रेंस दे दीजिए ताकि मैं चेक कर सकूँ कि कहाँ-कहाँ पे ये सारी बातें लिखी गई है।
हाँ, रेफरेंस के लिए रेफरेंस के लिए मैं कल फिर आऊँगा, अगर आप इजाज़त दें तो। स्क्रीनशॉट लेके किसी के फ़ोन में मतलब सेव कर लूँगा।
अच्छा जी। सुनिए आपने कहा ना अभी तो मैं थोड़ा-सा आपको रेफ़रेंस दिखा देता हूँ। आपने कहा कि हिंदू धर्म में आपने कितना कहा तरुणी का उम्र क्या बताया आपने?
तौड़ी का उम्र वो नहीं पता मतलब तौड़ी को एक तरह से यंग ही बोला गया है।
यंग बोला गया है, उम्र नहीं बताया गया है ना, मैं आपको जिस वीडियो जिस वीडियो की आप आपने कह दिया, आपके पास रेफ़रेंस नहीं है, मैं आपको रेफ़रेंस देने की कोशिश करता हूँ।
और एक और एक एक पॉइंट और रखूँगा मैं।
जिस वीडियो की आप बात कर रहे थे साइंस जर्नी का वीडियो 198 उसमें मैंने उस जहाँ पे ये दिखाया है ना, उसके आगे तमाम वो भी सबूत दिखाए हैं कि तमाम ब्राह्मण ग्रंथों में एक लड़की की शादी जो है 6 साल से लेकर और 12 साल के बीच में करने की बात ये सिर्फ़ ramayan ही नहीं, तमाम धर्म ग्रंथों में लिखी है।
मतलब एक बात जो आप इस जिसको झुठलाने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि ramayan में ऐसा नहीं लिखा है, ऐसी बात नहीं है। तमाम धर्म ग्रंथों में जैसे ये स्मृति चंद्रिका देखिए, ये लिखता है पे यावच्चैल न गृह्णाति यावतम क्रीडति पांसुभि यावदम दोषम न जानति तावदम भवति नग्निका। अर्थात जब तक लड़की कपड़े पहनना शुरू नहीं करती तब तक वह मिट्टी से खेलती है, तब तक दोष को नहीं जानती, तब तक वह नग्निका कहलाती है। ये नग्निका जो है, ये देखें, ये, ये मैं आपको दिखाता हूँ। नग्निका का अर्थ अयुवा, जो अभी जवान नहीं हुई है, किया है वशिष्ठ धर्म सूत्र में के मत के अनुसार न-, नग्निका अयुवा है। मतलब 8 वर्ष से ऊपर की परंतु 10 वर्ष से नीचे की कन्या नग्निका है। मतलब इससे ऊपर जो है उसको जवान बोलते हैं। ये, ये देखें ये क्या कह रहे हैं कि अयु
इस पॉइंट को मैं समझने की कोशिश करूँगा सर अभी बाद में, ये अभी मेरा पॉइंट नहीं था।
अ, नहीं, मैं आपको और भी तमाम धर्म ग्रंथ जो है ना उसका ये दिखाने का इसलिए प्रयास कर रहा हूँ ताकि आप लोग समझ सके। अब ये देखें, अ, ये गृह, गृह संग्रह, हाँ सुन लीजिए, मेरी भी बात सुन, मेरी भी बात सुन लीजिए।
इस पॉइंट को मैं रखने वाला हूँ मैं। मैं
गृह संग्रह जो है वो ये कहता है कि जब तक स्तन उन्नत नहीं होते तब तक लड़की नग्निका है। यानी एक लड़की का जैसे ही वक्षस्थल जो उसके, अ, स्तन होते हैं आने लगते हैं तो उसको वो युवा मान लेते हैं। और मैं कुछ रेफरेंस को दि-, दिखाने की कोशिश करता हूँ।
ठीक है सर, ठीक है सर।
ये देखिए और सुन लीजिए, अपरार्क द्वारा उद्धृत पृष्ठ 85 भविष्य पुराण के मुताबिक नग्निका 10 वर्ष की लड़की है, यानी 10 वर्ष से ऊपर में शादी करने की बात लिखी है। ये देखिए यम स्मृति वर्णाश्रम धर्म पृष्ठ 136 का कथन है कि ब्रह्मा ने विवाह को ही स्त्रियों का उपनयन संस्कार कहा है, अतः स्त्रियों का विवाह गर्भ से या जन्म से 8वें वर्ष में करना श्रेष्ठ है। देख लीजिए, ये जो है ना, ये आपके वर्णाश्रम स्मृति इसमें भी ये बात आ गई है कि जन्म से 8वें वर्ष में करना श्रेष्ठ है। मतलब और भी आपके धर्म ग्रंथ हैं जो इस बात की पुष्टि करते हैं कि 8वें वर्ष में ही शादी कर देना चाहिए। और ये देखिए, अ, देवल ऋषि का कहना है कि 10 वर्ष से ऊपर और मासिक धर्म शुरू होने से पहले तक कन्या गंधारी कहलाती है। दीर्घायु चाहने वाले माता-पिता को इस अवस्था में कन्या का विवाह कर देना चाहिए। तो देखिए 10 वर्ष में भी शादी करने की बात जो है आपके धर्म ग्रंथों में लिखी हुई है। और मैं आप, आपको कुछ दिखाता हूँ। ये है आपका गौतम धर्म सूत्र। ये कहता है मासिक धर्म शुरू होने से पहले ही लड़की का विवाह कर देना चाहिए, जो ऐसा नहीं करता वो दोषी होता है। तो ये तमाम धर्म ग्रंथ जो हैं ये बातें कह रहे हैं। ये देखें, जब तक कन्या को मासिक धर्म शुरू न हो तब तक कन्या का विवाह कर देना चाहिए। मतलब मासिक धर्म शुरू होने से पहले ही, अ, शादी करने की भी बात आ रही है। और ये देखें, मनु का कथन है कि 30 वर्ष का पुरुष अपने चित्त के अनुकूल 12 वर्षीय कन्या से अथवा 24 वर्ष का पुरुष 8 वर्ष की कन्या से विवाह करे। देखिए मनुस्मृति में भी 12 साल की कन्या से, अगर 30 साल का है तो 12 साल की, इतना बड़ा गैप बताया गया है। 18 साल बड़ा उम्र का जो व्यक्ति है वो 12 साल की लड़की से कर सकता है, और जो 24 साल का है तो वो 8 साल की लड़की, मतलब गैप कितना हो गया, 16 साल का गैप। आपके मनुस्मृति में भी ये विधान है। और देखें संवर्त स्मृति जो है क्या कह रहा है कि 8 वर्ष की लड़की गौरी, 9 वर्ष की रोहिणी और 10 वर्ष की कन्या कहलाती है। इसके पश्चात लड़की रजस्वला मासिक धर्मवती कही जाती है। उस कन्या के माता पिता और भाई उस अविवाहित रजस्वला को देखकर नरक को जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे भी ये बात लिखा है कि अतः जब तक कन्या ऋतुमती न हो तब तक उसका विवाह कर देना चाहिए। अष्टम वर्ष की कन्या का विवाह होना प्रशंसनीय है। 8 साल में शादी होने की भी बात जो है धर्म ग्रंथों ने आपके प्रतिपादित की है। अच्छा, पराशर स्मृति क्या कहता है कि यदि कन्या का 12 वर्ष की होने के बाद भी विवाह नहीं किया जाता तो उसके माता-पिता प्रति मास उसके मासिक धर्म का रक्त पीते हैं। लो भाई साहब, ये तो सबसे खतरनाक हो गया कि अगर 12 साल की हो गई, मतलब उसका मासिक धर्म होने से पहले ही, 12 साल से पहले ही उसकी शादी कर देना है, नहीं तो माता-पिता जो है मासिक धर्म का रक्त पीते हैं। तो ये एक सिर्फ ramayan की बात नहीं है कि कम उम्र की शादी की, आपके तमाम धर्म ग्रंथ भी कह रहे हैं कि छोटी-छोटी बच्चियों का शादी। तो ये झुटलाना चाहते हो कि गीता प्रेस जो है वो गलत लिख दिया है या उन लोगों ने गलत अनुवाद किया है, या आपको लगता है कि हम लोग ramayan में जो बात लिखी है उसको गलत साबित कर देंगे, ये सारे धर्म ग्रंथ भी ये बात कहते हैं छोटी बच्चियों की शादी करने की। इसमें उसके हिसाब से ramayan में कुछ भी गलत नहीं लिखा है।
सर मैं किस बात पे
ये आप उसको डिफेंड कर ही नहीं सकते, जो लिखा है उसको एक्सेप्ट कर लीजिए कि हाँ प्राचीन काल में लोग कम उम्र में शादी करते थे। अरे अंग्रेजों के समय में लोग कम उम्र में शादी करते थे, ये कोई बड़ी बात नहीं है। गांधी जी को देख लीजिए ना, 9 साल 11 साल में ही उन लोगों की शादी हुई थी, सबकी उतनी उम्र में शादी होती थी। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। एक्सेप्ट कीजिए कि हम लोगों के यहाँ ये गलती थी, अब हम लोग सुधार कर रहे हैं।
नहीं, मैं किस बेस पे मानूं सर कि आप जो बता रहे हो सही है।
हाँ, क्या?
आप तो पहली बात तो मैं राम और सीता माता का दिखाया आपको, उसको हर बात का रेफरेंस चाहिए जो कि अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। अब एक चीज और मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, थोड़ा सा रुक जाइए, एक मिनट थोड़ा रुक जाइए। आप कह रहे हैं कि आप किस बुनियाद पे सही मानेंगे, मैंने आपको सारे रेफरेंस दिखा दिए, आपने एक भी रेफरेंस नहीं दिखाया रोहित पटेल। एक चीज याद रखिएगा, अभी तक आपने जितने क्लेम किए हैं ना, सिर्फ क्लेम किए हैं, आपने दिखाए कुछ भी नहीं है। मैंने तमाम दिखा दिए आपको, आप माने या ना माने ये आपकी मर्जी है, क्योंकि भाई देखिए धर्म जो है, धर्म ग्रंथों का यही हालचाल है। आप ही लोग ट्रांसलेट, आप ही ट्रांसलेट नहीं किए हैं, ब्राह्मण ही ट्रांसलेट किए हैं, और आप सोच रहे हैं कि पटेल होके जो है ब्राह्मणों की बात झुठला देंगे, तो ये आपके बस की बात नहीं है। बोले पंकज पटेल, अपनी बात लास्ट पॉइंट अपना क्लियर बोल दीजिए, क्या कहना चाहते हैं।
अच्छा सर, आप ब्राह्मण ब्राह्मण बोल रहे हैं मेरे को,
हम्म।
हम्म, हम्म।
वो ठीक, मैं बोल रहा हूँ कि आपको मैं प्रूफ भी दे सकता हूँ, बस आप उसके वीडियो पे जाके देख
हम्म। तो आप क्यों लेकर नहीं आए? आप क्यों लेकर नहीं आए ये बताइए? आपको जो है लेकर आना चाहिए था। अगर किसी चीज पर आप डिबेट करना चाहते हैं तो देखें, स्टूडेंट जो होता है ना वो अपना पेन पेंसिल बस्ता अपना भारी रखता है, जाए तो अपना सारा सामान लेकर जाए। आप यहाँ पे Science Journey पे आप सोचते हैं rationalworld पर आएंगे, केवल मुंह खोलेंगे, शब्द गपोड़ेंगे, कह देंगे कि भाई आप Science Journey गलत हो गए, तो ऐसे थोड़े गलत होता है, ऐसे नहीं होता है। आपको पूरा रेफरेंस, आप आइएगा जब आपको लेकर आना है रेफरेंस, चलिए आप फिर, और जब आप लेकर आइएगा तब हम लोग देखेंगे आपका कि क्या आपके पास रेफरेंस है और कैसे जो है, और वो भी सर्टिफिकेट लेकर आइएगा, गीता प्रेस का ही लेकर आइएगा फिर, क्योंकि गीता प्रेस से हमने दिखाया है, दूसरे का किसी का लेकर आइएगा तो फिर ये भी लेकर आइएगा कि कैसे गीता प्रेस, अ, को उसने गलत साबित करवा दिया है, उसके पास सर्टिफिकेट है कि वो सही है या गीता प्रेस कैसे गलत है। अगर सर्टिफिकेट होगा तो आपकी बात उस दिन मैं मान लूंगा। चलें फिर पंकज पटेल, ओके।
जी, जी।
तो दोस्तों आपने देखा यहाँ पे कि कुछ लोग ये दावा जो कर रहे थे कि ramayan में जो है राम की और सीता की जो एज है वो जो मैंने वीडियो बनाया है Science Journey पे वीडियो 198, उसके खंडन की बात ये सोच रहे थे, पर वो खंडन नहीं कर पाए। <laughs> इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि गीता प्रेस में जो लिखा है वही मैंने दिखाया था। और यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि इनके पास नहीं सबूत था और ये हल्के फुल्के बातें कर रहे थे सबूत न होने के कारण।